हेलो चलो आइए इस पर करते हैं जो हमसे बोल रहा है कि त्वरित इलेक्ट्रॉन की गति हमारे पास दी हुई है तथा गति में अनिश्चितता भी आपको दी हुई है। यदि स्थिति में अनिश्चितता आपको ज्ञात करनी है तथा इसका संवेग आपके पास x into ten power minus nineteen हो तो x का मान क्या होगा आपको यहाँ पे बताना है। गति की अनिश्चितता उसने बता रखा है, स्थिति में अनिश्चितता आपको यहाँ पे ज्ञात करनी है तथा इसका संवेग भी उसने हमें क्वेश्चन बता रखा है। अब हमारे पास जो फॉर्मूला होता है बच्चों आपके पास क्या होता है, आपको पता है ये हाइजनबर्ग अनसर्टेनिटी का जो प्रिंसिपल होता है बच्चों, उससे आपका ये सॉल्व होगा, जो कि हमसे ये बोलता है delta x into delta v, ये आपके पास ग्रेटर देन इक्वल टू आपके पास h by four pi m आपके पास होता है। अब यहाँ पे डेल्टा एक्स आपके पास is equal to इसको आप h by four pi m into delta v, इसको हम लोग मोमेंटम भी बोल सकते हैं, या इसको आप इधर ट्रांसफ़र करोगे तो आपके पास ये एम इंटू डेल्टा वी आपके पास हो जाएगा, जो कि आपके पास बच्चों हमारे पास मोमेंटम आपके पास होता है। तो इस क्वेश्चन को बहुत ज़्यादा आपको इधर उधर करके सॉल्व नहीं करना था बच्चों, आपका उसने संवेग उसने हमें कितना लेना है उसने खुद बता रखा है। ये आपके पास x into ten power minus nineteen nine लेना है, एक्स आपको यहाँ पे निकालना था, वो वैल्यू उधर आती, सॉल्व करने पे बच्चों आपके पास आंसर निकल के आपके पास आ जाता। देखो क्वेश्चन में थोड़ा सा ये संवेग ये यूज़ हो रहा है बच्चों, एक्चुअल में यहाँ पे आप ऐसा है कि इसकी स्थिति में अनिश्चितता x into ten power minus nine हो, मतलब ये आपके पास है, ये लाइन हमारे पास बच्चों आपके पास यहाँ पे एक्स्ट्रा रखी है, है ना। तो इसको मैं क्या कर रहा हूँ, इसको मैं हटा दे रहा हूँ। इसकी स्थिति में अनिश्चितता हमारे पास क्या है बच्चों, वो आपके पास इतना दिया हुआ है, ये x into ten power minus nine अगर आपके पास हो, ये एक्चुअल में इसका सही क्वेश्चन है। तो आपको बताना है एक्स का मान क्या हो जाएगा। तो आप डायरेक्टली फॉर्मूला पे आपके पास क्वेश्चन बच्चों इसको सॉल्व करो। देखो एम हमारे पास बच्चों ऑब्वियस ही बात है, आपके पास डेल्टा एक्स आपको निकालना है, इसको सबको इधर ट्रांसफर करो तो डेल्टा एक्स इक्वल टू हमारे पास बच्चों क्या हो जाएगा, six point six two ten power minus thirty four आपके पास हमारे पास ये हो जाएगा। डिवाइड में four into pi three point one four होना है, mass nine point one into ten power minus thirty one आपके पास हो ही जाना है। वेलोसिटी आपके पास बच्चों हमारे पास five into ten power six थी, लेकिन स्थिति में अनिश्चितता के कारण वो zero point zero two percentage है, तो परसेंटेज मतलब टेन पावर माइनस टू आपके पास ऊपर आएगा। इसी को सॉल्व करने पे बच्चों आपके पास आंसर आता है, टेन पावर माइनस नाइन के फॉर्म में करके आप आंसर को आंसर दे सकते थे। तो सबसे पहले तो आप बच्चों देखो ten power minus thirty one, ten power minus twenty twenty two, तो थर्टी थ्री होता, थर्टी थ्री में आप यहाँ पे सिक्स करोगे तो ट्वेंटी सेवन होगा, तो ऊपर चला जाएगा, तो आपके पास टेन पावर माइनस सेवन बचेगा। तो six point six two into ten power minus twenty seven पहले हम करते हैं, क्योंकि ये ऊपर जाके चालीस बनता है, ये आपके पास आ, कितना छः चालीस और इकतीस और दो थर्टी थ्री, तो थर्टी थ्री ट्वेंटी सेवन करो मतलब माइनस सेवन होगा, माइनस सेवन पहले आपके पास आएगा। तो पहले इसको सिंप्लीफाई करो, इसको भी जोड़ लो, साइंटिफिक वाला सॉल्व करो, बाकी यहाँ पे आप मल्टीप्लाई करोगे तो four, three point one four, nine point one five और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, ये सब वैल्यू आपके पास जो निकल के आ रही होगी बच्चों आपके पास कितनी आ रही होगी, four into three point one four into nine point one into five into zero point zero two, तो एलेवन पॉइंट फोर टू के आसपास आ रहा है, तो एलेवन पॉइंट फोर थ्री ले सकते हैं। अब सिक्स पॉइंट सिक्स टू जो आपके पास वैल्यू आई उसमें आपको डिवाइड करना था एलेवन पॉइंट फोर थ्री, तो fifty seven zero point five seven nine into ten power minus seven के आसपास आया। हमें टेन पावर माइनस नाइन में रिपोर्ट करना था बच्चों, तो इसको आप fifty seven point nine into ten power minus nine कर सकते थे, मतलब डेसिमल को आप दो नंबर इधर शिफ्ट करोगे, टेन पावर माइनस टू होगा तो आपको हो जाएगा। तो इसमें आपको रिपोर्ट करना था तो आपका आंसर एक्स आपके पास फिफ्टी एट आपके पास हो जाता। ये पी वाई क्यू क्वेश्चन है बच्चों, ये प्रीवियस ईयर आपके पास जेई में आए हुए क्वेश्चन हैं, तो ऐसे क्वेश्चन पूछता है। इसकी स्थिति में अनिश्चितता आपके पास क्वेश्चन में दे दिया था, तो आपको यहाँ पे एक्स का मान निकालना था। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी बच्चों। Thank you.